नमस्कार, जीरो पीरियड के इस नए वीडियो में आपका स्वागत है। आज की वीडियो कक्षा दसवीं के उन विद्यार्थियों के लिए है जो छत्तीसगढ़ बोर्ड की परीक्षा में शामिल होने जा रहे हैं और अध्याय पंद्रह हम इसमें डिस्कस करेंगे। अध्याय पंद्रह के प्रश्नावली एक को, अध्याय का नाम है ठोस आकृतियों का पृष्ठीय क्षेत्रफल एवं आयतन, यानी कि surface area and volume of solids. अगर सीधी भाषा में कहें तो ये mensuration का पार्ट है और इसका जो पहला एक्सरसाइज है वो आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। पहले एक्सरसाइज में तीन सवाल हैं और दो इसके एग्जाम्पल हैं, इस तरह से कुल पांच सवाल बनते हैं। तो हम ये प्रयास करेंगे कि आज की वीडियो में वो सारे पांच सवाल हम एक एक करके डिस्कस कर लें और जान लें कि उनको कैसे बनाना है या उनके बनाने का बेहतर तरीका क्या हो सकता है। बिना समय को गंवाए हम आज की वीडियो शुरू करते हैं। आइए पहला सवाल उदाहरण से ही शुरुआत करते हैं। सबसे पहले लेते हैं पहले उदाहरण को, जो छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल के पाठ्यक्रम के अनुसार छत्तीसगढ़ पाठ्यपुस्तक निगम ने जो बुक प्रकाशित की है उस पर है। तो उस बुक से हम पहला एग्जाम्पल ले रहे हैं अध्याय पंद्रह के पहले जो दिया गया है, यानी अध्याय पंद्रह से संबंधित। ये पहला उदाहरण है, उदाहरण एक। ये कहता है एक घनाभ की लंबाई 10 सेंटीमीटर, चौड़ाई 4 सेंटीमीटर तथा ऊंचाई 6 सेंटीमीटर है, तो आकाशीय विकर्ण की लंबाई ज्ञात करो। विकर्ण दो तरह के होते हैं, आपको पता है। एक विकर्ण को हम आकाशीय विकर्ण बोलते हैं, एक को हम पृष्ठीय विकर्ण बोलते हैं। दोनों के अपने अपने सूत्र हैं, अपने अपने तरीके हैं ज्ञात करने के। आकाशीय विकर्ण ज़्यादातर पूछा जाता है, इसलिए इसके सूत्र को आप अच्छे से याद रखिए। आकाशीय विकर्ण के लिए अगर आप सूत्र लिखना चाहें तो सबसे पहले तो आपको सवाल को हल करते समय सूत्र ही लिखना पड़ेगा, इसलिए आइए वहीं से शुरुआत करते हैं। आकाशीय विकर्ण, इसका जो सूत्र बनेगा वो बनेगा वर्गमूल L square plus B square plus H square. लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई के वर्गों का योगफल ज्ञात करना है। तो आपका एल है दस, बी है चार और एच है आपका पाँच। ये वैल्यूज़ आपको गिवन है, आपके क्वेश्चन में दिया हुआ है कि लंबाई 10 सेंटीमीटर है, चौड़ाई 4 सेंटीमीटर है, ऊंचाई 5 सेंटीमीटर है। सारी वैल्यूज़ आपने पुट कर दी और आप एक एक करके इन वैल्यूज़ को सॉल्व कर लें स्क्वायर करके। स्क्वायर जब आप करेंगे इनका तो 10 का स्क्वायर हो जाएगा 100, 4 का 16 हो जाएगा, 5 का 25 हो जाएगा। अब इनको अगर आप जोड़ते हैं तो 10 का वर्ग हुआ था 100, 4 का 16 और 5 का 25, तो 6 और 5 11 हुआ और फिर 2 और 1 3, 3 और 1 4 ये हो जाएगा और ये 141 होता है। और 141 जहाँ तक मुझे याद आता है ये किसी का वर्ग नहीं है। अगर 144 होता तो शायद 12 होता, तो दस दशमलव समथिंग आएगा। तो आप उस पचड़े में ना पड़ें, आप सीधा उत्तर अपना लिखें, आंसर बराबर वर्गमूल 141 सेंटीमीटर। और इसकी इकाई सेंटीमीटर ही होगी क्योंकि ये किसी का गुणनफल नहीं है, इसलिए इसकी इकाई सेंटीमीटर ही होगी। अगर फिर भी आप अगर इसमें दशमलव में निकालना ही चाहें तो ये लगभग लगभग बनना चाहिए 11.8 समथिंग बनना चाहिए। तो आप दशमलव में 11.8 समथिंग जो भी कुछ आएगा वो आप निकाल कर लिख सकते हैं। वैसे यहाँ तक भी लिखते हैं तो आपका उत्तर मेरे हिसाब से कोई इनकम्प्लीट नहीं है। आइए देखते हैं दूसरे सवाल को। उदाहरण दो है, ये सवाल तो नहीं है कहना चाहिए, बुक का एग्जाम्पल टू है ये। इसमें कहता है 6 सेंटीमीटर भुजा वाले घन के पृष्ठीय विकर्ण व घन के आकाशीय विकर्ण की लंबाई ज्ञात करें। आकाशीय विकर्ण अभी अभी हमने डिस्कस किया है पिछले एग्जाम्पल में, इसलिए पहले अपन आकाशीय विकर्ण को ही बात कर लें, उसके बाद फिर पृष्ठीय विकर्ण की बात करेंगे। आकाशीय विकर्ण क्या होगा, देखिए आपने ये समझा है कि जो घन है और घनाभ है इनके बीच में बेसिक डिफरेंस केवल साइड का होता है। अगर मैं इसको घनाभ ही मान लूं, थोड़ी देर के लिए मैं इसको घनाभ ही मान लेता हूं, तो ये होता क्या, L square plus B square plus H square, ऐसा होता, ये ऐसा होता। लेकिन आपके घन के केस में क्या होता है, घन में एल और बी और एच तीनों बराबर होते हैं, मैंने उसको एल ही मान लिया, तो आकाशीय विकर्ण जो होगा घन का वो क्या हो जाएगा। कुछ लोग इसको सीधे सूत्र के रूप में याद रखते हैं, मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप इसको कॉन्सेप्ट के रूप में याद रखें। तो एल स्क्वायर धन एल स्क्वायर धन एल स्क्वायर, यानी कि थ्री एल स्क्वायर का अंडर रूट, तो थ्री अंदर रह जाएगा और एल रूट थ्री आ जाएगा। तो ये आपका सूत्र बन गया। प्रश्न के हिसाब से प्रश्न में एल है, प्रश्न में एल इज इक्वल टू कितना है, सिक्स है, तो आकाशीय विकर्ण का जो मान आएगा वो आ जाएगा सिक्स रूट थ्री सेंटीमीटर। तो ये आपके उत्तर का एक पार्ट हो गया। अब दूसरा पार्ट पृष्ठीय विकर्ण निकालना है। पृष्ठीय विकर्ण होता क्या है, आपका जो पृष्ठ है उसका जो विकर्ण होगा वो पृष्ठीय विकर्ण होता है, मतलब ये वाला पार्ट। अगर ये ए है और ये ए है तो पाइथागोरस के हिसाब से ये ए रूट टू होता है। आपने ये पढ़ रखा है, कोई नई चीज नहीं, कक्षा सातवीं से आप पढ़ते आ रहे हैं। तो बस यही आपका पृष्ठीय विकर्ण है। तो घन का जो पृष्ठीय विकर्ण होगा वो सब जगह एक ही होगा, इसलिए उसका एक ही सूत्र आप दिमाग में रखें, वो होगा एल रूट टू। तो एल आपका छः है तो छः वर्गमूल दो हो जाएगा। ऐसे ही दूसरा पृष्ठीय विकर्ण भी निकालोगे तो भी उतना ही निकलेगा। जितने भी आप विकर्ण निकालेंगे पृष्ठ में सबका मान छह वर्गमूल दो सेंटीमीटर ही आएगा। आकाशीय विकर्ण छह वर्गमूल तीन आएगा और पृष्ठीय विकर्ण छह वर्गमूल दो आएगा। आप चाहें तो इनका आंसर अलग अलग लिख सकते हैं। आंसर आका पृष्ठीय विकर्ण आपने निकाला, जिस क्रम में वो सवाल में पूछा है मैं उसी क्रम में लिख रहा हूँ। पृष्ठीय विकर्ण पहले पूछा है तो पृष्ठीय विकर्ण छह वर्गमूल दो सेंटीमीटर और उसके बाद आकाशीय विकर्ण पूछा है तो आकाशीय विकर्ण आपका छह वर्गमूल तीन सेंटीमीटर। ये प्रश्न के क्रम के हिसाब से उत्तर का क्रम हो जाएगा। अब हम शुरू करते हैं प्रश्नावली को। प्रश्नावली का जो पहला सवाल है वो एक घनाभ के ऊपर केंद्रित है। घनाभ आठ मीटर लंबा है, चार मीटर चौड़ा है, दो मीटर ऊंचा है। घनाभ के सभी विकर्णों की लंबाई ज्ञात करो। अब सभी विकर्ण की जब बात कर रहा है वो, तो इसमें आपका पृष्ठीय विकर्ण भी हो गया और आकाशीय विकर्ण भी हो गया। तो आकाशीय विकर्ण के लिए तो एक ही सूत्र है, सबसे पहले हम आकाशीय विकर्ण ही निकाल लेते हैं, उसके बाद बाकी बातें करेंगे। आकाशीय विकर्ण पहले निकाल रहे हैं अपन, स्पेस diagonal बोलते हैं इसको इंग्लिश मीडियम वाले लोग। आकाशीय विकर्ण हो जाएगा L square plus B square plus H square. आप इनकी वैल्यूज पुट करेंगे तो ये हो जाएगा एट स्क्वायर, फोर स्क्वायर और टू स्क्वायर। तो आठ अट्ठी चौंसठ होगा, चार चौक सोलह होगा और दो दूनी चार होगा। ठीक है, आठ का आठ अट्ठे चौंसठ, चार का चार चौक सोलह और फिर दो का चार। तो ये कुल मिला के अगर मैं इनको जोड़ दूं तो सोलह चार बीस हुआ और ये हो जाएगा चार और छः दो आठ, एट्टी फोर वर्गमूल चौरासी सेंटीमीटर इसका मान आएगा। तो इसका कितना एग्जैक्ट वैल्यू आएगा आप डेसिमल में निकाल सकते हैं, लेकिन मैंने इस आंसर को यहीं पे छोड़ रखा है। अब एक एक करके पृष्ठीय विकर्ण निकालते हैं। पृष्ठीय विकर्ण एक एक करके कैसे निकलेगा? पहली बार जब हम पृष्ठ विकर्ण लेंगे, पृष्ठीय विकर्ण एक लेते हैं चाहे इससे पहला हम, तो वो होगा under root L square plus B square. जब हम लंबाई और चौड़ाई को लेंगे, लंबाई आठ है, चौड़ाई चार है, आठ ही अट्ठी चौंसठ होगा और चार चौक सोलह होगा, सोलह और चार अगर मैं एट कर दूं तो ये हो जाएगा छः चार दस, छः और एक सात, सात और एक आठ। ये आएगा पृष्ठीय विकर्ण एक। फिर पहला पृष्ठीय विकर्ण के बाद दूसरा पृष्ठीय विकर्ण निकालेंगे आप, इसमें आप यूज करेंगे b और h को, तो b square plus h square होगा। आपका b है चार और h है दो, तो चार चौक सोलह हो गया और दो दूनी चार हो गया, मतलब ये आ गया वर्गमूल बीस। इसके बाद तीसरा पृष्ठीय विकर्ण निकालेंगे। तीसरा जो पृष्ठीय विकर्ण होगा वो होगा L और H का, L square plus H square. आप फिर से मान रखेंगे आठ अट्ठे चौंसठ और दो दूनी चार, चौंसठ और चार अड़सठ, सिक्सटी एट। तो जो आंसर्स बनेंगे आप एक एक करके आंसर्स लिख लें, सबकी इकाई मैंने नहीं लिखी है यहाँ पर, तो आप अंत में उत्तर लिखेंगे। तो एक आएगा रूट एटी फोर सेंटीमीटर, फिर आएगा रूट एटी सेंटीमीटर, फिर आएगा रूट ट्वेंटी सेंटीमीटर और फिर आएगा रूट सिक्सटी एट सेंटीमीटर। इनको थोड़ा थोड़ा सिंप्लीफाई किया जा सकता है। जैसे ये है अस्सी जो है सोलह और चार का गुणनफल होता है, चार चौक सोलह, सोलह और पाँच के गुणनफल होता है, तो चार चौक सोलह और पाँच अस्सी, तो चार वर्गमूल पाँच सेंटीमीटर लिखा जा सकता है इसको। ठीक, इसको भी दो दूनी चार पंचे बीस होता है, तो दो वर्गमूल पाँच सेंटीमीटर लिख सकते हैं इसको। और इसको कैसे लिख सकते हैं, अड़सठ को भी अगर स्प्लिट किया जा सकता है तो अड़सठ को भी लिखा जा सकता है। सत्रह चौक अड़सठ होता है तो चार का दो निकाल सकते हैं आप और अंदर वर्गमूल सत्रह लिख सकते हैं। तो इस तरह से आप चाहें तो ऐसा भी लिख सकते हैं और चाहें तो आप पूरा डेसिमल में निकाल करके भी लिख सकते हैं। सारे उत्तर आपके सही उत्तर होंगे। प्रश्न क्रमांक दो है, प्रश्नावली एक का प्रश्न क्रमांक दो है, एक घन के पृष्ठीय विकर्ण की लंबाई ज्ञात कीजिए जिसकी भुजा बारह वर्गमूल तीन सेंटीमीटर है, उसका आकाशीय विकर्ण कितना होगा ये भी आपको बताना है। देखिए घन के पृष्ठीय विकर्ण की अगर बात करते हैं तो वो होता है ए वर्गमूल दो, है ना, आपने देख रखा है घन का जो पृष्ठीय विकर्ण होता है वो होता है एल रूट टू या ए रूट टू, जो भी आप यूज़ कर रहे हो साइट के लिए वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। अब एल है आपका बारह वर्गमूल तीन, तो बारह वर्गमूल तीन के साथ वर्गमूल दो का गुणा करेंगे तो बारह वर्गमूल छः सेंटीमीटर हो जाएगा। ये घन का पृष्ठीय विकर्ण हुआ। अब उसका आकाशीय विकर्ण निकालना है अगर, तो घन का जो आकाशीय विकर्ण होता है, आपने उदाहरण में यह सवाल बनाया हुआ है, तो घन का आकाशीय विकर्ण होगा एल वर्गमूल तीन, एल आपका बारह वर्गमूल तीन है, फिर उस पर वर्गमूल तीन, तो अगर इनको देखें तो ये हो जाएगा वर्गमूल तीन गुणित तीन, तो तीन बाहर आ जाएगा और बारह तिया छत्तीस सेंटीमीटर हो जाएगा ये। तो आपके दो उत्तर आएंगे, दोनों उत्तरों को आप लिख लीजिए। आंसर आपके आएंगे बारह वर्गमूल छः सेंटीमीटर और छत्तीस सेंटीमीटर। इस तरह से ये सवाल बन पाएगा।
इस प्रश्नावली का और इस वीडियो का ये अंतिम सवाल है और बड़ा ही इंटरेस्टिंग सवाल है। एक तरह से ये एप्लीकेशन है। उस बड़े से बड़े खंबे की लंबाई ज्ञात करो जो 10 मीटर लंबा, 10 मीटर चौड़ा और 5 मीटर ऊंचे कमरे में रखा जा सकता है। अब आप जब प्रश्नों को पढ़ रहे हैं तो प्रश्न में ना तो आकाशीय विकर्ण की बात कर रहा है, ना ही पृष्ठीय विकर्ण की बात कर रहा है। विकर्ण नाम की बात ही नहीं कर रहा है, ना घन की बात कर रहा है, ना घनाभ की बात कर रहा है। मतलब एकाएक अगर प्रश्न आपके सामने आएगा तो आप इस बात के को लेकर परेशान हो जाएंगे कि ये किस प्रश्नावली का या किस अध्याय का या किस आकृति के बारे में पूछा जा रहा है। तो तुरंत आपको इमेजिन करना पड़ेगा कि अगर वो पूछ रहा है कमरे की बात, तो कमरा मतलब हुआ घनाभ, और घनाभ में सबसे बड़ा चीज कोई होता है तो वो उसका विकर्ण होता है, आकाशीय विकर्ण। तो आपको इसमें आकाशीय विकर्ण निकालना है, उसको सीधे सीधे नहीं पूछा है। ये एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन कहते हैं हम लोग इसको। तो इसका एप्लीकेशन कैसे करेंगे, बस आपको फार्मूला लगा देना है आकाशीय विकर्ण का, आपका उत्तर निकल आएगा। सबसे बड़े खंबे की लंबाई मतलब आकाशीय विकर्ण। अब ये आकाशीय विकर्ण आप सूत्र से निकालेंगे। सिंपल सा फार्मूला है आपके पास, L square plus B square plus H square. आप इसको जब पुट करेंगे तो एल की वैल्यू 10 दिया हुआ है, बी भी 10 ही है और एच आपका 5 है। तो 10 का वर्ग करूंगा तो 100 आएगा, फिर 10 का वर्ग करूंगा 100 आएगा, फिर 5 का वर्ग करूंगा 25 आएगा। तीनों को अगर जोड़ दूंगा तो 225 आएगा। 225 15 का वर्ग होता है। तो इस तरह से इसकी जो ऊंचाई होगी या लंबाई होगी खंबे की, वो होगी 15 सेंटीमीटर। तो आपका जो आंसर आएगा लास्ट पे आप जो आंसर लिखते हैं वो आंसर हो जाएगा आपका 15 सेंटीमीटर। तो इस तरह से डियर स्टूडेंट्स आप इन क्वेश्चंस को बना सकते हैं। प्रश्नावली एक बहुत आसान प्रश्नावली है, 3 सवाल थे, 2 उदाहरण भी हमने कवर अप कर लिया, तो 5 सवाल इस वीडियो में हमने डिस्कस किया है। इसके बाकी सवाल यानी बाकी एक्सरसाइज भी एक एक करके मैं आपको वीडियोस में देते रहूँगा। नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।